Hi friends, online preparation with Aarti में आपका बहुत बहुत स्वागत है। एंड फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है वो पर्यावरण का है, ईवीएस ENVIRONMENT का है। चलिए ले लेते हैं थर्टी IMPORTANT QUESTIONS। कुछ हेल्थ इशू थे जिनकी वजह से मैंने लाइव क्लास भी लेके बीच में एंड कर दिया था, पर आपके कंटिन्यू जो अब क्लास है वो स्टार्ट हो जाएंगे। और ये ऐसे क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछे गए हैं, जब आप वीडियो देखेंगे तो आप खुद भी समझ जाएंगे। चलिए शुरू करते हैं, लेकिन उसके पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करिए एंड शेयर करिए। वेरी IMPORTANT QUESTION ये है कि ग्रीन हाउस प्रभाव क्या है। तो देखिए, ग्रीन हाउस जो प्रभाव है, इसमें ग्रीन हाउस प्रभाव में जो सूर्य की किरणें होती हैं वो पृथ्वी पर आ तो जाती हैं, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड गैस के घेरे के कारण वापस नहीं जा पाती हैं। यानी कि हम कह सकते हैं यहाँ पे कि जो एक INVIRONMENT है, एक वातावरण होता है, हमारे आपके लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। इसके बगैर मानव की जो ज़िंदगी है वो संभव नहीं होती है। तो यहाँ पे एक चीज़ आप थोड़ा सा याद रखिएगा कि जब ग्रीन हाउस की जो किरणें, सूर्य की जो किरणें होती हैं पृथ्वी पर तो आ जाती हैं, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड गैस के घेरे के कारण वापस नहीं जा पाती हैं। यहाँ पे एक चीज़ याद रखिएगा, परसेंटेज कभी-कभी पूछा जाता है कि जो गैस होती है वो कितने परसेंट पृथ्वी पे रहती है। तो ट्वेंटी परसेंट जो होती है वो गैस यहाँ पे हम पृथ्वी अवशोषित कर लेती है, और जो थर्टी परसेंट के समथिंग गैस, सॉरी थर्टी वन के परसेंट, थर्टी वन के परसेंट जो गैस होती है वो, वो ऊपर वापस चली जाती है स्पेस में, और ट्वेंटी परसेंट जो गैस होती है वो पृथ्वी पे ही रह जाती है। तो कभी-कभी ये क्वेश्चन ज़रूर पूछता है, इस चीज़ को आप थोड़ा सा, आ, माइंड में रखिएगा। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन ले लेते हैं कि रेड डाटा बुक का संबंध किससे है। रेड डाटा बुक का संबंध किससे है, वेरी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, रेड डाटा जो बुक होता है यानी विलुप्त के संकट से ग्रस्त जीवों से, ऐसे जीव जो विलुप्त हो रहे हों, जिन ऐसे कुछ जीव होते हैं, प्रजातियां होती हैं जो बहुत कम पाई जाती हैं, धीरे धीरे गायब होने लगती हैं, तो उनका पूरा रिकॉर्ड जो होता है रेड डाटा, इसीलिए रेड यानी खतरे, तो जो विलुप्त संकट यानी खतरे में, ऐसे जीव जो खतरे में है, संकट में है, जिनकी प्रजातियां विलुप्त हो रही हैं, तो उनका डाटा उसमें संग्रह किया जाता है, इसलिए उसको रेड का, रेड इसीलिए बोला गया, रेड डाटा बुक का, का नाम दिया गया है उसे, उसमें उन जातियों का नाम लिखा जाता है, ठीक है ना। अब यहाँ पे थोड़ा सा और देख लेते हैं कि ग्रीन पीस क्या है। तो देखिए, पर्यावरण योजना यानी एक पर्यावरण योजना बनाई गई है पर्यावरण को बचाने के लिए, पर्यावरण को हरा भरा रखने के लिए जो योजना बनाई गई है उसको ग्रीन पीस कहा जाता है। भारत का पर्यावरण शिक्षा केंद्र कहाँ स्थित है? देखिए, भारत का पर्यावरण शिक्षा केंद्र जो है वो अहमदाबाद है, गुजरात में स्थित है। गुजरात में कहाँ? अहमदाबाद में स्थित है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सभी आपके क्वेश्चंस हैं। विश्व वन्य जीव कोष द्वारा प्रतीक के रूप में किस पशु को लिया गया है? तो पांडा को लिया गया है। विश्व वन्य जीव कोष द्वारा जो एक प्रतीक है विश्व वन्य जीव कोष का, तो वो कौन प्रतीक है? वो पांडा है, ठीक है ना। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देख लेते हैं हमारा अगला क्वेश्चन है कि वन महोत्सव किसने प्रारंभ किया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सभी क्वेश्चंस हैं। वन महोत्सव किसने प्रारंभ किया था? तो के एम मुंशी ने। वेरी इंपॉर्टेंट, आप ENVIRONMENT पढ़ रहे हो, पर्यावरण के बारे में पढ़ रहे हो और वन महोत्सव के बारे में ना पढ़ें तो हो ही नहीं सकता। तो के एम मुंशी जो है उन्होंने वन महोत्सव स्टार्ट किया था। ओके, ताजमहल के पीले पड़ने तथा और ये वन महोत्सव जो होता है कितने दिन चलता है, कभी-कभी ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखिए जो वन महोत्सव होता है वन वीक चलता है। कितने दिन चलता है? वन वीक चलता है ये आपका वन महोत्सव, ठीक है। वो भी जुलाई के फर्स्ट वीक, यानी वन जुलाई से लेकर सेवन जुलाई तक ये वन महोत्सव आपका चलता है। ताजमहल के पीले पड़ने तथा उसके क्षरण होने के मुख्य कारण क्या है? देखिए अम्लीय वर्षा। ताजमहल जो हो रहा है, जनरली ये कहा भी जा रहा है कि ताजमहल जो है वो पीला हो रहा है, ठीक है ना, उसकी जो दीवारें हैं वो पीली हो रही हैं क्योंकि वो संगमरमर का बना हुआ है, वाइट है, वाइट से वो पीला हो रहा है और धीरे धीरे घिस भी रहा है। तो उसका मेन कारण है कि होता है अम्लीय वर्षा, और उसका रीजन ये है कि उसके आसपास में बहुत सारी कारखाने और फैक्ट्रियाँ हैं जिसकी वजह से वहाँ कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन, फास्फोरस, बहुत सारी जो गैसें, हानिकारक गैसें हैं वो निकल रही हैं। इसकी वजह से अम्लीय वर्षा वहाँ पे होती है और जिसकी वजह से ताजमहल जो है वो पीला पड़ रहा है। ENVIRONMENT education for kids USA में कहाँ स्थित है? यानी ENVIRONMENT एजुकेशन फॉर किड्स जो है वो यूएस में कहाँ स्थित है? देखिए तो यूएस में विस्कॉन्सिन में स्थित है, ठीक है। कहाँ स्थित है? विस्कॉन्सिन में स्थित है। और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से भी बन जाता है कि ENVIRONMENT एजुकेशन फॉर किड्स जो है वो अगर विस्कॉन्सिन न पूछ के अगर कंट्री पूछ लेता है तो फिर यूएसए में स्थित है। ओके, फोटोकॉपी मशीन में कौन सी गैस उत्पादित होती है? जब फोटोकॉपी हम करते हैं तो ओजोन गैस उत्पादित होती है फोटोकॉपी मशीन में। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं, वायुमंडल में कौन सी गैस सर्वाधिक पाई जाती है? तो देखिए नाइट्रोजन गैस जो होती है सबसे ज्यादा वायुमंडल में पाई जाती है, ठीक है ना। क्या कौन सी गैस? नाइट्रोजन जो होती है सबसे ज्यादा वायुमंडल में पाई जाती है। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन और भी बन जाता है कि कितने परसेंट, तो देखिए तो देखिए नाइट्रोजन गैस पाई जाती है और अगर हम परसेंट की बात करते हैं तो वो आ जाता है 78%। 78% जो नाइट्रोजन गैस होती है वो वायुमंडल में पाई जाती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि कभी-कभी इसका परसेंट भी पूछ लिया जाता है, ठीक है। भारत में सबसे अधिक वन किस प्रदेश में है? तो देखिए मध्य प्रदेश में भारत में सबसे अधिक वन पाए जाते हैं। भूतल पर सी एफ सी का प्रयोग कहाँ होता है? सी एफ सी का प्रयोग कहाँ पर होता है? देखिए स्प्रे कैन, डिस्पेंसर, वातानुकूल, refrigerator, hair spray, shaving cream, विविध सौंदर्य प्रसाधनों पर सी एफ सी का प्रयोग किया जाता है। यहाँ पे थोड़ा सा हम देख लेते हैं कि सी एफ सी आखिर है क्या, वेरी इंपॉर्टेंट है। देखिए तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन जिसको हम बोलते हैं सी एफ सी, ठीक है ना, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स को हम सी एफ सी बोलते हैं। तो इसका प्रयोग इन जगहों, इन चीज़ों पर किया जाता है, ठीक है।
संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का मुख्यालय कहाँ है? केन्या में है। यूएनईपी का कार्यालय कहाँ पे है यूनेप का? तो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम तो ये देखिए नैरोबी केन्या में है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चंस हैं आपके। और ग्रीन हाउस प्रभाव का प्रत्यक्ष परिणाम क्या होता है? तो देखिए ग्लेशियर पिघलने लगते हैं। जब सीधी सी बात है, ग्रीन हाउस प्रभाव का मतलब ही होता है गैसों का बहुत ज़्यादा हो जाना। जो अचानक वो बहुत ज़्यादा मात्रा में हो जाए हमारी पृथ्वी पर, तो जो हिम है, ग्लेशियर यानी हिम जो है, बर्फ जो है, वो पिघलने लगेंगे। तो प्रत्यक्ष परिणाम ग्लेशियर का पिघलना होगा और जब ग्लेशियर पिघलने लगेंगे पे ही आएंगे तो किस पे असर पड़ेगा? हम मानव जात पे पड़ेगा। भारत का कौन सा राज्य टाइगर राज्य के रूप में जाना जाता है? तो देखिए मध्य प्रदेश जो है वो टाइगर राज्य के रूप में जाना जाता है। और सबसे पहला सफ़ेद शेर जो व्हाइट टाइगर था वो भी मध्य प्रदेश के गोविंदगढ़ में पाया गया था। ये भी थोड़ा सा रिमेम्बर रखिएगा, कहाँ? मध्य प्रदेश के गोविंदगढ़, गोविंदगढ़ जो है उस जगह पे पाया गया था, रीवा जिले के गोविंदगढ़ में। विश्व पर्यावरण दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? देखिए पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। पर्यावरण का रक्षा कवच किसे कहा जाता है? तो पर्यावरण का रक्षा कवच देखिए ओजोन परत को कहा जाता है। यदि ओजोन परत नहीं होती तो सूर्य की जितनी भी परावैगनी किरणें हैं, अल्ट्रावायलेट किरणें हैं, वो धरती पर आती हैं और धरती पे आने के बाद, उनसे संपर्क में आने के बाद हमारे शरीर में खास तौर पे आंखों से संबंधित, स्किन से संबंधित बहुत सारी बीमारियां हो जाती हैं, कैंसर वगैरह जो है वो हो जाते हैं। इसलिए ओजोन परत जो होती है वो सूर्य से आने वाली परावैगनी किरणें, अल्ट्रावायलेट किरणों को रोकती है। ओके, तो ओजोन परत का काम क्या होता है? अल्ट्रावायलेट किरणों को रोकना, परावैगनी किरणों को रोकना। कभी-कभी ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? देखिए ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में सर्वाधिक जैव विविधता, जैव विविधता जहाँ पे सभी तरह के, जिसे हम बोलते हैं इको, जहाँ पे सभी तरह के जानवर, सभी तरह के, चाहे वो आप पेड़ से ले लीजिए, जानवर से ले लीजिए, सभी तरह की चीज़ें पाई जाती हैं और साथ में रहते हैं। तो वो जहाँ पे ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, जहाँ पे ज़्यादा वर्षा होती है, वहाँ पे ऐसी चीज़ें पाई जाती हैं, जैव विविधता। ठीक है, आप जैव विविधता के रूप में अमेज़न को भी ले सकते हैं, घने जंगल है वहाँ पे, वहाँ पे एनाकोंडा पाए जाते हैं, मतलब इस तरह के मगरमच्छ पाए जाते हैं और भी हजारों तरह के प्रजाति के वहाँ पे जानवर पाए जाते हैं। तो ये जैव विविधता कहलाती है। तो एज एग्जाम्पल अमेजन आप ले सकते हैं। ठीक है, राष्ट्रीय पर्यावरण अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय पर्यावरण अनुसंधान केंद्र नागपुर महाराष्ट्र में स्थित है। कहाँ स्थित है? नागपुर महाराष्ट्र में स्थित है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सभी क्वेश्चंस हैं। चिपको आंदोलन के पीछे मुख्य उद्देश्य क्या है? देखिए चिपको आंदोलन के पीछे जो मुख्य उद्देश्य है वो है वनों की सुरक्षा करना। आप पहले इसके पीछे भी एक कहानी है कि जो चिपको आंदोलन है वो किसने स्टार्ट किया, ये भी आपके लिए जानना थोड़ा सा ज़रूरी है।
ठीक है कि चिपको आंदोलन जो था वो किसने स्टार्ट किया? तो देखिए ये जो आपके ये उत्तराखंड राज्य में था और किसानों ने वृक्षों की कटाई का विरोध किया था, क्योंकि जो राज्य के वन विभाग के ठेकेदारों द्वारा वनों की कटाई की जा रही थी, तो वहां पे लोग वन को काटने से रोकने के लिए पेड़ों से चिपक गए थे, तो इसका नाम दे दिया गया था चिपको आंदोलन। ठीक है ना, क्या नाम दे दिया गया था? इसको दे दिया गया था चिपको आंदोलन। उन लोगों ने पेड़ को काटने नहीं दिया और बल्कि महिला और पुरुष जो लोग थे वो उससे पेड़ों से चिपक गए थे। तो यहाँ पे अगर नाम देखा जाए कि इस आंदोलन की जो शुरुआत थी वो आपके जो प्रसिद्ध सुंदरलाल बहुगुणा थे उन्होंने इसका नेतृत्व किया था। ठीक है, चिपको आंदोलन का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन आपका है चिपको आंदोलन का।
Carbon dioxide, sulphur dioxide, carbon monoxide द्वारा कौन सा प्रदूषण होता है?
होता है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तो वायु प्रदूषण होता है। Carbon dioxide, sulphur dioxide, carbon monoxide तीनों ही बहुत खतरनाक गैसें हैं। सर्वाधिक ओजोन क्षयकारी गैस कौन सी है? तो देखिए सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो मैंने अभी आपको बताया था, कभी कभी C F C, C F C का फुल फॉर्म पूछता है तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है, इस चीज को याद रखिएगा। क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो होता है वो अधिक क्षयकारी गैस होती है। यहाँ पे देख लेते हैं पराक्सी एसिटिल नाइट्रेट क्या है, तो वायु प्रदूषक है ये। ठीक है, क्या है? वायु प्रदूषक है। इंदिरा गांधी वानिकी अकादमी कहाँ स्थित है? तो देखिए देहरादून में स्थित है इंदिरा गांधी वानिकी अकादमी। ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सभी क्वेश्चंस हैं। और ये यहाँ पे वन से संबंधित एक तरह से देखा जाए कि ट्रेनिंग जहाँ पे दी जाती है, रेंजरों को दी जाती है, वन से संबंधित वहाँ पे ट्रेन किया जाता है, तो वो भी देहरादून में ही है। ठीक है ना, रिसर्च सेंटर। विश्व का सबसे प्रदूषित नगर कौन सा है? तो मैक्सिको सिटी जो है विश्व का सबसे प्रदूषित नगर है। जल प्रदूषण को मापने के लिए कौन सा प्रशिक्षण किया जाता है, परीक्षण किया जाता है? जल को मापने के लिए कौन सा परीक्षण किया जाता है? देखो बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड जो परीक्षण होता है वो किया जाता है। भारतीय वन सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ये देखिए देहरादून है, यहाँ पे ही ट्रेनिंग दी जाती है। ठीक है ना। वायुमंडल में ओजोन परत हमारी रक्षा किन किरणों से करती है? देखिए परावैगनी किरणों से। जस्ट अभी मैंने आपको बताया था कि एक क्वेश्चन पूछता है कि ओजोन मंडल किससे हमारी रक्षा करती है, तो परावैगनी किरणें, अल्ट्रावायलेट जो किरणें होती हैं हानिकारक होती हैं हमारे लिए, हार्मफुल होती हैं, उनसे रक्षा करती है। जलवायु परिवर्तन में किन गैसों की मुख्य भूमिका होती है? तो जलवायु परिवर्तन में ग्रीन हाउस गैस की प्रमुख भूमिका होती है और ग्रीन हाउस में कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और जलवाष्प वगैरह ये गैसें होती हैं जिनकी मुख्य भूमिका होती है। ठीक है ना, कभी कभी गैस पूछ लेता है कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन।
भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कहाँ है? तो भारतीय वन प्रबंधन संस्थान जो है वो भोपाल में है। कहाँ है? भोपाल में है। तो फ्रेंड्स ये थे आज के आपके इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट नहीं वेरी IMPORTANT QUESTIONS आपके ENVIRONMENT पर्यावरण से। और I think ये वीडियो आपको अच्छा लगा अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर भी करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर सब्सक्राइब तो करिए, साथ में बेल आइकन को भी आप प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और कल 11 बजे हम आपसे मिलते हैं लाइव क्लास में और स्टार्ट कर देते हैं। इसका PDF जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो के साथ हम आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।